अपने गुनाहों को छुपाने के लिए तमाम इंडिया गठबंधन के नेता एकजुट हो रहे हैं, ये कहना है केंद्रीय मंत्री Giriraj Singh का। जिस तरीके से केंद्रीय मंत्री Giriraj Singh दिल्ली के लिए रवाना हो रहे थे, तभी उन्होंने जमकर निशाना साधा इंडिया गठबंधन को लेकर। कल यानी 19 दिसंबर को इंडिया गठबंधन के बैठक होने वाली है, उसको लेकर जो है केंद्रीय मंत्री Giriraj Singh ने खुली चुनौती nitish kumar को दी है और कहा है कि अगर हिम्मत है किसी में तो बनारस से चुनाव लड़कर देख ले। बनारस में वो रैली करने गए थे, क्या हुआ, उसका नतीजा क्या निकला? अगर हिम्मत है तो चुनाव लड़कर भी देख ले, लेकिन NarendraModi को हराना इतना आसान नहीं है। यानी कहीं ना कहीं इंडिया गठबंधन की बैठक से ठीक पहले बिहार की राजनीति गर्म है और इसको लेकर सियासत भी खूब हो रहा है। ऐसे में सत्ता पक्ष और विपक्ष आमने सामने हैं, तो वहीं केंद्रीय मंत्री Giriraj Singh ने खुली चुनौती भी nitish kumar को दे दी है और कह दिया है कि अगर हिम्मत है तो चुनाव लड़कर देख लें, बनारस से समझ में आ जाएगा। वहीं उन्होंने कहा कि ये बैठक सिर्फ अपने स्वार्थ के लिए कर रहे हैं, अपने बचाव के लिए, क्योंकि जिस तरीके से पहले भी उन्होंने कई बार ये बातें कह चुके हैं कि ये सब लोग घोटालेबाज हैं और ये लोग भ्रष्टाचारी हैं और अपने भ्रष्टाचार को छुपाने के लिए एकजुट हो रहे हैं। कहीं ना कहीं वो इशारा फिर से केंद्रीय मंत्री का वही था और एक बार फिर से उन्होंने जाते-जाते nitish kumar पर ही निशाना साध दिया। क्या कुछ कहा है केंद्रीय मंत्री Giriraj Singh और किस अंदाज में उन्होंने nitish kumar को चेतावनी दी है, पहले वो हम आपको सुनाते हैं।
उससे हमारा क्या मतलब? ये
आपको लगता है NarendraModi को लोग रोक देंगे?
अगर किसी में इंडी गठबंधन में हिम्मत है तो एक व्यक्ति जाके NarendraModi से बनारस लड़ ले चुनाव में, nitish kumar हो या आरजेडी का कोई हो। अरे ये सब आईवास है, अपने स्वार्थों के लिए, अपने स्वार्थों के लिए जा रहा है, अपने गुनाहों को छिपाने के लिए गठबंधन कर रहा है।
आपने सुना, सीधे शब्दों में केंद्रीय मंत्री Giriraj Singh ने खुली चुनौती दी है nitish kumar को, अगर हिम्मत है NarendraModi को हराने की तो बनारस से चुनाव लड़िए और देख लीजिए कि क्या होगा। Nitish kumar जी, आप बनारस रैली करने भी गए थे, लेकिन आपने पहले ही उसे रद्द कर दिया, यानी कहीं ना कहीं आप डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं, ये कहना उनका यही था, इशारा भी वही था। सीधे शब्दों में जिस तरीके से केंद्रीय मंत्री Giriraj Singh ने ये तमाम बातें जाते-जाते कह दी है। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए आप बने रहे live India har pal के लिए।